ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है occupationalcancers. क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, कुछ भी लिखने की ज़रूरत नहीं है। क्लास के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे, वहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं हमारा ऑक्यूपेशनल हेल्थ का अगला topic, that is occupationalcancers. ठीक, अब ना occupationalcancers जो होते हैं, कैंसर्स दूसरे कैंसर्स के जैसे ही होते हैं, मगर इनके कुछ पिक्यूलियर कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। तो ये पिक्यूलियर कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं वो हम देखेंगे। पहली चीज़ कि भाई ना, ऐसा नहीं है कि आपने उस ऑक्यूपेशन पे काम करना शुरू किया, फॉर एग्जांपल आज से आप माइंस पे काम करना शुरू किए और कल से आपको कैंसर हो गया। नहीं, occupationalcancer की सबसे पहली कैरेक्टरिस्टिक्स है कि प्रोलॉन्ग्ड एक्सपोजर होना चाहिए। प्रोलॉन्ग्ड एक्सपोजर यानी कि बहुत सारे साल तक आपने वहाँ पे काम किया है। फॉर एग्जांपल आपने माइंस में काम किया है या आपने ऑयल रिफाइनरीज में काम किया है, बहुत सालों तक काम कर लिया, उसके बाद होगा। ये नहीं कि आपने कल ज्वाइन किया और आज कैंसर हो गया, ऐसा नहीं है, है ना। उसके बाद सेकेंड थिंग is कि जो समय होता है एक्सपोजर और डेवलपमेंट ऑफ कैंसर का, वो बहुत लंबा भी हो सकता है कि आपको एक्सपोजर हुआ था, देखना कि भाई आपने ज्वाइन कर लिया है, एक्सपोजर हो चुका हो चुका, 10 से 25 साल लग जाते हैं आपको कैंसर डेवलप होने में। वही जो हमने पहले कहा था कि भैया ऐसा नहीं कि आपने आज ज्वाइन किया और कल हो गया, दोनों के बीच में डिफरेंस 10 से 25 साल का हो सकता है कि एक्सपोजर हुआ था हुआ था हुआ था, 10 से 25 साल लग जाते हैं कैंसर को, occupationalcancer को डेवलप होने में। उसके बाद एक बहुत पिक्यूलियर चीज़ है, that is कि जब सेसेशन ऑफ एक्सपोजर हो जाए, यानी कि वो जो बंदा है उसने 10 से 25 साल तक माइंस में काम कर लिया है, या कहना चाहिए उसने 30 साल तक माइंस में काम कर लिया है, अब भाई अपना रिटायर हो गया है, उसके बाद चैन से वो घर में बैठा हुआ है, और फिर भाई को क्या हो गया, कैंसर डेवलप हो गया। यानी कि सेसेशन ऑफ एक्सपोजर, यानी कि एक्सपोजर बंद भी हो गया है, अब थोड़ी उसको एक्सपोजर हो रहा था, अब तो वो घर पे बैठा था, लेकिन उसके बाद भी डेवलप हो सकता है कैंसर। क्यों? क्योंकि जितने पंगे होने थे, जितनी वाट लगनी थी, वो जो 10 से 25 साल या 30 साल उसने काम किया है ना, उतने समय में भाई की ऐसी तैसी हो चुकी है, अब तो बस डेवलप होना बाकी था। तो थर्ड कैरेक्टरिस्टिक होता है कि सेसेशन ऑफ एक्सपोजर हो जाए उसके बाद भी कैंसर डेवलप हो सकता है। उसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, that is localization of tumour. Localization of tumour with respect to occupation, यानी कि एक पर्टिकुलर ऑक्यूपेशन से रिलेटेड, ज़्यादातर एक पर्टिकुलर ऑक्यूपेशन से रिलेटेड एक occupationalcancers हमको देखने को मिलता है। फॉर एग्जांपल skincancer की बात करें तो जहाँ पे आपको कोलतार वगैरह होगा, जैसे कि आपको ऑयल रिफाइनरीज में होता है या फिर रोड मेकर्स में होता है, उनमें ज़्यादा मिलेगा। lungcancer छोटे-छोटे जहाँ पे कण उड़ते रहते हो, जैसे निकल क्रोमियम वाले में या फिर एस्बेस्टस इंडस्ट्रीज होती हैं, उनमें ज़्यादातर मिलेगा आपको। bladdercancer की बात करें तो आपको जो डाई इंडस्ट्री है या फिर रबड़ इंडस्ट्री है, ऐसी जगहों पे। तो कहने का क्या मतलब है कि एक पर्टिकुलर ऑक्यूपेशन से रिलेटेड एक पर्टिकुलर ट्यूमर ज़्यादातर पाया जाता है, क्योंकि सीधी सी बात है यार, उस पर्टिकुलर ऑक्यूपेशन में वो पर्टिकुलर तरह का आपको एक्सपोजर होगा और वो पर्टिकुलर तरह का एक्सपोजर होगा तो वो पर्टिकुलर तरह का आपका ट्यूमर होगा, यानी कि उस पर्टिकुलर या लोकलाइज जगह पे ट्यूमर होगा। ठीक, उसके बाद होता है एक्सपोज्ड पार्ट। ज़्यादातर एक्सपोज्ड पार्ट्स जो होते हैं ना, उनमें पाया जाता है आपका कैंसर, जैसे कि हेड, नेक, हैंड्स, आर्म्स, इनमें ज़्यादातर आपको occupationalcancers पाया जाएगा, जहाँ पे डायरेक्ट कांटेक्ट में आते हैं कार्सिनोजेंस के। तो ये कुछ कैरेक्टरिस्टिक फीचर हैं जो आपको पता होना चाहिए occupationalcancer के, that is prolonged exposure, 10 से 25 साल, cessation of exposure, localisation of tumour और ज़्यादातर एक्सपोज्ड पार्ट्स में। फिर किससे होते हैं ये occupationalcancers? हालांकि जब हम अलग-अलग पढ़ेंगे तो हम देखेंगे, फिर भी इन जनरल देखा जाए तो ultraviolet light, ionising radiation, coal products, इसमें कोल तार याद रखना, कोल तार बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आपका petroleum products, lubricating oils, fuel oils, बहुत सारे हैं, बहुत लंबी लिस्ट है, तो अलग-अलग हैं जो कि हम इनमें अलग-अलग skin cancer, lung cancer, bladder, इनमें अलग-अलग पढ़ेंगे। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, किसको इफेक्ट करेगा तो ज़्यादातर occupationalcancers स्किन में पाए जाते हैं, उसके बाद लंग, ब्लैडर और लीवर में भी पाए जाएंगे, उसके बाद ब्लड फॉर्मिंग ऑर्गन्स जो हैं उनमें भी पाए जाएंगे। मोस्ट कॉमन, मोस्ट कॉमन कौन सा होता है? मोस्ट कॉमन skincancer होता है। क्यों होता है? क्योंकि भैया सबसे ज़्यादा एक्सपोजर जो होगा किसी भी ऑक्यूपेशन में वो आपके शरीर के कौन से ऑर्गन को होगा? वो है स्किन। इतनी बड़ी स्किन है, इतनी सारी स्किन है, पूरे शरीर में एक्सपोजर होता रहता है अलग-अलग चीज़ों का। तो मोस्ट कॉमन कैंसर जो होता है वो skincancer होता है। ठीक, उसके बाद occupationalcancers अगर आपसे कोई पूछे भाई नाम बता दो, तो आपको ना ये चार नाम याद होने चाहिए। कौन-कौन से? Skin cancer, lung cancer, bladdercancer और ल्यूकीमिया। ये चार नाम तो आपको कंठस्थ होने चाहिए कि भाई occupationalcancers के नाम बताओ, skin cancer, lung cancer, bladdercancer, leukaemia, ये चार नाम तो आपको कंठस्थ होने चाहिए। ठीक, तो हम इन चारों को भी देखेंगे अलग अलग कि skincancer में क्या क्या याद रखना है, lungcancer में, bladdercancer में, ल्यूकीमिया में क्या याद रखना है। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं भाई skincancer. skincancer ना सबसे पहली बार जो आ, मिला था वो मिला था कैंसर स्क्रोटम में और किसमें, चिमनी स्वीपर्स में। ये जो चिमनी साफ करते थे ना ये लोग, चिमनी में अंदर घुस के पूरा एकदम ब्रश से साफ करते थे, इनके स्क्रोटम में देखने मिला था cancer, that is cancer scrotum सबसे पहली बार मिला था और वो चिमनी स्वीपर्स में मिला था। ठीक, उसके बाद किससे होता है ये, तो कोलतार, एक्सरेज, डाइज। मुख्यतः ना आपको skincancer को कोलतार से याद रखना है। कोलतार आपने देखा होगा कौन कौन सी ऑक्यूपेशंस में है, तो यहाँ ज़्यादातर नाम जो रखे ना सब कोलतार से रिलेटेड हैं। Gas oven workers, road makers, oil refiners, तो ये सारे के सारे जो होते हैं आपके ज़्यादातर कोलतार से ही रिलेटेड हैं। यहाँ देखो जो रोड मेकर्स होते हैं, डामल आपने देखा है ना, ये सब कोलतार है। उसके बाद ये जो अवन वर्कर्स हैं, इनमें भी चारों तरफ ये लोग घिरे रहते हैं, यही अपने कोलतार वगैरह से। और ये चिमनी स्वीपर्स जो हैं, ये तो चिमनी के अंदर पूरा कोलतार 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 जमा हुआ है। तो ये सभी के सभी ज़्यादातर एक्सपोजर कोलतार से होगा और वो आपको skincancer कराएगा। याद है मैंने कहा था कि मोस्ट कॉमन occupationalcancer कौन सा होता है, skincancer. तो पचहत्तर प्रतिशत occupationalcancers जो होते हैं वो skincancer होते हैं। ये अगर आपसे एग्जामिनर पूछे क्यों, तो बोलना अरे भैया सबसे ज़्यादा एक्सपोजर जो है बॉडी के ऑर्गन्स में वो स्किन का होगा। किसी भी ऑक्यूपेशन में ले लो तो पचहत्तर प्रतिशत तो skincancer ही होते हैं occupationalcancer में, और उसमें भी प्रिडोमिनेंटली आपको कौन सा मिलेगा, स्क्वैमस सेल कार्सिनोमा। तो कैसे याद रखेंगे, जो skincancer है उसमें मोस्ट कॉमन या प्रिडोमिनेंट कौन सा है, squamous cell carcinoma. Skin cancer, squamous cell carcinoma, S C S C, याद रहेगा। तो ये हो गया आपका skincancer. अब ना एक और चीज़ जो मुझे बतानी थी कि कुछ याद रहे ना रहे, आपको दो चीज़ें तो याद रखनी है कैंसर, occupationalcancers में किससे होता है, और उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ जो याद रखनी है कौन से ऑक्यूपेशन में होता है। ये दो चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट हैं जो आपको सभी कैंसर, occupationalcancers में याद रखनी है। तो इसमें तो हमने देख लिया, मुख्यतः कोलतार देख लिया और कोलतार से रिलेटेड हमने ज़्यादातर ऑक्यूपेशन भी देख लिए। अब skincancer के बाद अगला आता है lungcancer. किससे होगा, देखो ऑक्यूपेशन तो कौन-कौन सी ऑक्यूपेशन होंगे, लंग में जा रहा है कोई चीज़, लंग में जा रही है तो बहुत छोटे-छोटे कण जाएँगे, छोटे-छोटे कण जिन इंडस्ट्रीज या ऑक्यूपेशन में एक्सपोजर होता होगा वर्कर्स का, वही ऑक्यूपेशन डालना है। जैसे arsenic roasting plant, asbestos industries, nickel या क्रोमियम वर्क जो करते हैं वो बहुत चमकाने वाला, या माइनिंग, रेडियो एक्टिव सब्सटेंस की जो माइनिंग करते हैं उन सब में पाया जाता है। एस्बेस्टस शीट्स आपने देखी होंगी, ये सब एस्बेस्टस शीट्स होती हैं, देखो खूब सारे डस्ट उड़ रहे हैं, ये लोग बेचारे बांधने की कोशिश भी करते हैं लेकिन एक्सपोजर तो हो ही जाता है। तो आपने एस्बेस्टस शीट्स बहुत देखी होंगी, वो, वो जो पुराने घर होते हैं उनकी छतों पे लगी रहती थी। तो ऐसे आप याद रख सकते हो। इनमें भी एक चीज़ याद रखना कि दुनिया में जो Lung Cancers होते हैं ना, उनमें से 90% मुख्यतः तीन कारणों से होते हैं lungcancer. एक है स्मोकिंग, दूसरा है एयर पॉल्यूशन और एक और है that is occupational exposure. तो Lung Cancers में ना टॉप थ्री में जो है उनमें ऑक्यूपेशनल एक्सपोजर आता है। 90% lungcancer इन तीन कारणों की वजह से होते हैं, स्मोकिंग, एयर पॉल्यूशन और ऑक्यूपेशनल एक्सपोजर। ठीक, lungcancer में भी अगर आप बात करोगे कि मोस्ट इंपॉर्टेंट टाइप कौन सा होता है तो वो स्क्वैमस सेल कार्सिनोमा ही होता है। तो lungcancer में भी दो चीज़ आपको याद रखनी है, पहला ऑक्यूपेशन और दूसरा किससे होता है। तो वही आर्सेनिक, बेरिलियम, आइसोप्रोपाइल ऑयल, ये सब। और ऑक्यूपेशन में एस्बेस्टस इंडस्ट्रीज तो याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, उनकी फोटोज ही आपको दिख रही हैं। ठीक, तो हमने क्या कर लिया, हमने skincancer कर लिया, हमने lungcancer कर लिया। अब बहुत ही इंपॉर्टेंट आता है वो है bladdercancer. Bladdercancer ना सबसे पहली बार किस कौन सी इंडस्ट्री में मिला था, तो एनिलीन इंडस्ट्री में मिला था। हालांकि bladdercancer के ऑक्यूपेशन बहुत रिलेटेड है। मैंने तो अब देखा है कि भाई वाइवा में बहुत बार पूछा जाता है भाई bladdercancer के ऑक्यूपेशंस बता दो। तो bladdercancer के ऑक्यूपेशंस कौन-कौन से होते हैं? एक तो होता है डाइंग इंडस्ट्री, जहाँ पे वो कपड़े वगैरह डाई करते हैं, ये भाई साहब जो कर रहे हैं एकदम उसमें डूब के डाई में कपड़ों को डाई करते रहते हैं। उसके बाद रबर इंडस्ट्रीज में भी पाया जाता है, इलेक्ट्रिक केबल इंडस्ट्री में भी पाया जाता है, गैस इंडस्ट्री में भी bladdercancer पाया जाता है। तो कैसे याद करेंगे? किसी ने वो गैस का पाइप देखा है जो आपके सिलेंडर से गैस के ओवन में लगा रहता है, लाल कलर का होता है? तो ये देखो, ये है आपका वो रेड कलर का गैस का पाइप। ठीक, तो अब ये जो रेड कलर है, रेड कलर किससे हुआ होगा? डाइंग इंडस्ट्री से हुआ होगा। अब रबड़ का पाइप है तो रबड़ कौन सी इंडस्ट्री में बनी होगी? रबर इंडस्ट्री में बनी होगी। उसके बाद ये जो है, आप ऐसे याद कर लो कि ये जो केबल के जैसे काम करता है, ये केबल के जैसा, वायर के जैसे दिखता है ऊपर से देखो तो, तो केबल है रेड रबर केबल, तो इलेक्ट्रिक केबल इंडस्ट्री। और कि इस केबल के अंदर से क्या जा रही है? गैस जा रही है, तो गैस इंडस्ट्री। तो कैसे याद करोगे? रेड रबर का केबल जिसके अंदर से गैस जा रही है, तो रेड से डाइंग इंडस्ट्री, रबर से रबर इंडस्ट्री, केबल से इलेक्ट्रिक केबल इंडस्ट्री, गैस से गैस इंडस्ट्री। याद रहेगा। तो बस ये एक लाल रंग का रबड़ का पाइप आप अगर याद कर लो जिसके अंदर से गैस जा रही है तो सब याद आ जाएगा। रेड है तो डाइंग इंडस्ट्री, रबड़ का है तो रबर इंडस्ट्री, केबल पाइप है तो केबल है तो इलेक्ट्रिक केबल इंडस्ट्री, गैस जा रही है तो गैस इंडस्ट्री। याद रहेगा, बहुत इंपॉर्टेंट है वाइवा के लिए भी।
उसके बाद फिर वही किससे होता है, तो बहुत सारे हैं, एरोमेटिक अमीन्स है, बीटा नेप्थाइलामीन्स है, बेंजिडीन है, पैरामीनोडाइफिनाइल है, औरामीन और मैजेंटा याद रखना। उसके अलावा ड्रग्स भी हैं कुछ, जैसे कि साइक्लोफॉस्फामाइड और फेनेस्टिन। तो बहुत सारे हैं, अगर सब याद नहीं हो तो एटलीस्ट जिन पे सवाल आते हैं जो मैंने अंडरलाइन किए हैं, एमसीक्यूज आए हैं, बीटा नेप्थाइलामीन्स, औरामीन्स, मैजेंटा, साइक्लोफॉस्फामाइड, वैसे भी आप याद कर सकते हो। इनफैक्ट अगर मुख्य मुख्य याद करने हैं तो ए से आपको हो जाएगा औरामीन या एरोमेटिक अमीन्स, बी से आपका हो जाएगा बीटा नेप्थाइलामीन्स या बेंजिडीन, सी से आपका हो जाएगा साइक्लोफॉस्फामाइड। तो ऐसे भी आप याद कर सकते हो, ठीक। उसके बाद डी एक्चुअली ए से आपका हो जाएगा, बी से आपका हो जाएगा, सी से हो जाएगा, और डी से एक्चुअली आप ड्रग्स के थ्रू फेनासिटिन को भी कर सकते थे, ठीक। अब bladdercancer है तो भाई आपने देखा था वहाँ पे जो skincancer था, lungcancer था, वहाँ तो स्क्वैमस सेल कार्सिनोमा थे, लेकिन जो bladdercancer है ना, इसमें मोस्ट कॉमन टाइप जो होता है वो ट्रांजिशनल सेल कार्सिनोमा होता है। यूरोथेलियल में आपको ट्रांजिशनल सेल मिलेंगे। फिर भी अगर याद करना है तो भाई आपको ब्लैडर तो पता है कैसा होता है, ये आपका ऐसा ट्रायंगल शेप का ब्लैडर होता है, ये आपके दो यूरेटर आते हैं और यहाँ पे आपका यूरेथ्रा हो गया। तो ये क्या बन गया आपका, ये देखो ये ऐसा और ऐसा, क्या बन गया ये टी फोर। तो टी से क्या हो गया, टी से हो गया आपका ट्रांजिशनल सेल कार्सिनोमा। तो ऐसे भी याद कर सकते हो कि भाई जो ये ब्लैडर है तो ब्लैडर्स में ये दो यूरेटर जोड़ दो, यहाँ एक यूरेथ्रा कर दो, तो ये आपका टी हो गया, ट्रायंगल का टी। तो transitional cell carcinoma most predominant या most common type of bladder cancer is transitional cell carcinoma. तो ऐसे भी आप याद कर सकते हो। मोस्ट कॉमन सिम्टम कौन सा होगा भैया, ब्लैडर में कैंसर हुआ है तो खून तो आएगा ही, तो हेमेचूरिया होगा, ठीक। अब एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ bladdercancer में, that is कि bladdercancer के ट्रीटमेंट में जो इम्यूनोथेरेपी दी जाती है ना, उसमें हम इंट्रावेसाइकल बीसीजी देते हैं। क्यों देते हैं? जिससे कि रीअकरेंस ऑफ सुपरफिशियल ट्यूमर्स ना हो, उसके लिए हम देते हैं। तो बीसीजी आपको याद रखना है कि इम्यूनोथेरेपी में दिया जाता है। इसको भी कैसे याद रखेंगे, तो सिंपल है, B for bladdercancer, B for BCG, तो B C bladdercancer, B C G देते हैं, ठीक। तो जो इस पे एमसीक्यू भी आ सकता है, याद रखना। और स्पॉट्स में तो हम जब बीसीजी रखते हैं तो पूछते ही हैं। तो यहाँ पे ना आपको तीन बी तो याद रखना है, बी फॉर bladdercancer, तो बी फॉर बीटा नेप्थाइलामीन्स, तो बी फॉर बीसीजी।
ये तीन भी आपको याद रखने हैं, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका bladdercancer के बारे में थोड़ी सी जानकारी। इसके वाइवा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ऑक्यूपेशन कौन सा होता है ये याद रखना, ठीक है। अब bladdercancer के बाद आखिरी में आता है ल्यूकीमिया। तो ल्यूकीमिया तो देखो बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, पैथो है तो मैं भी खूब सारा पढ़ा है। रेडियो एक्टिव सब्सटेंस दे दो, रॉन्टजन रेज दे दो, बेंजोल दे दो। बेंजोल को ना सॉल्वेंट के जैसे यूज़ किया जाता है कई इंडस्ट्री में, तो ये आपने ऑक्यूपेशन भी देख लिया, तो किससे होता है और ऑक्यूपेशन, तो ल्यूकीमिया के बारे में हमने देख लिया, ठीक। तो ना सबसे आखिरी में आता है कि भाई ये जो इंडस्ट्रियल Cancers हैं या occupationalcancers हैं, इनको कंट्रोल कैसे करेंगे। इनको कंट्रोल करने के लिए ना आपको मुख्यतः वहाँ काम करने वाले लोगों और मैनेजमेंट पे ध्यान देना है, और जो कार्सिनोजेंस जो हमने पढ़े अलग-अलग Cancers में उनको दूर करना है। तो सबसे पहला तो ये जो कार्सिनोजेंस हैं जो कि अलग-अलग थे, जैसे बीटा नेप्थैलामीन्स था, उसके अलावा बेंजीन था और अमीन था, ये सभी को कंट्रोल करो और एलिमिनेट कर दो इंडस्ट्री से। उसके अलावा समय-समय पे इंस्पेक्शन करते रहो फैक्ट्रीज का कि भाई कहीं कोई एक्सपोजर ज़्यादा तो नहीं हो रहा है, कोई एट रिस्क तो नहीं है, उसके लिए समय-समय पे इंस्पेक्शन होना चाहिए फैक्ट्रीज का। उसके अलावा पीरियोडिक मेडिकल एग्जामिनेशंस होना चाहिए वर्कर्स का। समय-समय पे आप मेडिकल एग्जामिनेशन करते रहो, उससे पता चलता रहेगा कि कहीं ऐसा तो नहीं एक्सपोजर ज़्यादा हो रहा है जिसकी वजह से Cancers की तरफ जा सकता है आपका वर्कर। उसके बाद इन केस अगर कोई कैंसर होता है तो उसको नोटिफाई करो। नोटिफाइबल डिजीज़ के तहत अगर वो आता है तो फिर उसको आपको नोटिफाई करना है कि आपके यहाँ इस इंडस्ट्री में कैंसर हुआ है। उसके अलावा पर्सनल प्रोटेक्टिव गियर्स या इक्विपमेंट्स आपको पहन के रहना चाहिए, जैसे ज़्यादा नॉइज़ है तो ईयर प्लग्स पहन लो, हेलमेट्स पहनना चाहिए। उसके अलावा लेड एप्रन्स वगैरह पहनने चाहिए अगर आपको रेडिएशंस का ज़्यादा है तो अलग-अलग पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स भी आपको पहनने चाहिए। पर्सनल हाइजीन्स के बारे में ध्यान रखना चाहिए जिससे कि स्किन डिजीजेस वगैरह या skincancer से बच सकें। उसके अलावा बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है एजुकेशन, कि आपको वर्कर्स और मैनेजमेंट दोनों को एजुकेट करना है कि किस तरह से आप कैंसर से बच सकते हैं, तो आपको एजुकेट करना भी ज़रूरी है। तो कंट्रोल ऑफ इंडस्ट्रियल Cancers इतने पॉइंट्स तो आपको पता ही होने चाहिए। लिए फिर कुछ एमसीक्यूज के लिए एक्चुअली अलग-अलग हैं, लेकिन एक पे ही सवाल मेरे को एमसीक्यू मिला था, फिर भी अगर आपको याद करना हो तो कर सकते हो कि एस्बेस्टस, मीजोथीलियोमा, आर्सेनिक जो होता है वो स्किन, लंग और लीवर कैंसर तीनों करा सकता है। बेंजीन एथाइल ऑक्साइड जो होता है वो ल्यूकीमिया ज़्यादातर कराता है। बेंजीडीन तो हमने देख ही लिया है कि यूरिनरी bladdercancer कराता है। क्रोमियम और निकल भी हमने देख ही लिया था कि भैया lungcancer कराते थे। उसके अलावा रोडॉन, सिलिका, बेरिलियम, कैडमियम ये हमने देख ही लिया कि भाई lungcancer भी कराएगा। विनाइल क्लोराइड, इस पे सवाल आया है आपको, विनाइल क्लोराइड क्या कराता है? Liver cancer. अब ये याद कैसे करेंगे भाई साहब? तो देखो विनाइल का एल, क्लोराइड का एल, तो एल स्टैंड्स फॉर लीवर, तो विनाइल क्लोराइड जो है वो लीवर कैंसर कराएगा। आपको विनाइल में भी एल दिख गया, क्लोराइड में भी एल दिख गया, तो ये एल एल क्या बनाएगा, ये एल जो है वो हो जाएगा आपका लीवर कैंसर। तो ऐसे याद कर सकते हो। फिर वो डस्ट है तो नेजल साइनसेस में घुस जाएगा तो वहाँ का कैंसर कराएगा। आयोनाइजिंग रेडिएशन है तो स्किन का, थायराइड का, lungcancer सब करा सकता है। पॉलीसाइक्लिक एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स जो हैं वो भी स्किन, स्क्रोटम, lungcancer ये सब करा सकते हैं। तो याद रखना है तो रखना, वरना एटलीस्ट जिस पे ना एमसीक्यू आया है उसको तो याद ही रखना, ठीक। तो ये तो हो गया आपका कि भाई क्या-क्या चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। अगर मैं बात करूँ थ्योरी एग्ज़ाम की, तो थ्योरी एग्ज़ाम में ना occupationalcancers पे आपको लॉन्ग क्वेश्चन आ सकता है। तो पूरा शुरू से लेके कैरेक्टरिस्टिक्स से लेके उसके बाद आ, कि भाई किस किस में पाया जाता है, और उसके बाद फिर अलग-अलग तरह के चार कैंसर, फिर चारों को भी अच्छे से डिस्क्राइब कर दो, ये पूरा लिखना पड़ेगा आपको लॉन्ग क्वेश्चन में। उसके अलावा आपको शॉर्ट नोट भी आ सकता है, तो शॉर्ट नोट आएगा आपको तो एटलीस्ट चारों के नाम और उनके कॉजेज और ऑक्यूपेशन ज़रूर लिख देना, ठीक है। उसके बाद आपको ना वेरी शॉर्ट नोट में आ जाता है इन्यूमरेट। इन्यूमरेट में तो आपको वो चार कैंसर्स, कौन-कौन से हैं वो चार कैंसर, skincancer हो गया, lungcancer हो गया, bladdercancer हो गया, ल्यूकीमिया हो गया, तो वो चार तो आपको याद रखने हैं, ठीक है। उसके बाद मैं बात करता हूँ वाइवा की। तो वाइवा के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है कि भैया कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं occupationalcancers के, तो वही बहुत लंबा एक्सपोजर चाहिए, 10 से 25 साल एक्सपोजर के बाद भी हो सकता है, सेसेशन हो जाए तब भी हो सकता है, एक ऑक्यूपेशन एक लोकलाइजेशन, उसके बाद एक्सपोज पार्ट में ज़्यादा पाया जाता है। वाइवा का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि मुख्यतः कौन-कौन से कैंसर्स, तो ये चार नाम आपको याद रखने हैं। तो बेसिक, तो ये चार नाम हैं, तो बेसिक से हमको क्या याद रखना है, basic life support, that is B L S, तो एक और एल लगा देना यहाँ पे। bladdercancer हो गया, lungcancer हो गया, skincancer हो गया, ल्यूकीमिया हो गया, तो बी एल टू एस। तो bladdercancer, lungcancer, leukaemia और skincancer, तो इससे भी आप याद कर सकते हो। उसके बाद skincancer की बात करें तो यहाँ पे ना अब ज़्यादातर आपको वाइवा में जो पूछा जाएगा ना वो होगा ऑक्यूपेशन। तो skincancer में हमने क्या याद किया था कि भैया कोलतार से रिलेटेड सारी ऑक्यूपेशंस बता देना। उसके बाद एक और चीज़ वाइवा में कि मोस्ट कॉमन कौन सा होता है, तो skincancer, और क्यों होता है, क्योंकि एक्सपोजर सबसे ज़्यादा स्किन का होता है। और मोस्ट प्रिडोमिनेंटली कौन सा मिलता है ये भी वाइवा में पूछा जाता है, तो स्क्वैमस सेल कार्सिनोमा।
ठीक, उसके बाद आपको वाइवा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है bladdercancer. bladdercancer के ऑक्यूपेशन बहुत बार पूछे जाते हैं, याद रखना। और bladdercancer में ना बीसीजी बहुत बार पूछा जाता है, तो वाइवा के लिए आपको बहुत इंपॉर्टेंट है। प्लस जो बीसीजी ना हम स्पॉट्स में रखते हैं, वहाँ भी हम पूछ लेते हैं कि भैया कि बीसीजी को एज एन इम्यूनोथेरेपी कहाँ पे यूज़ करते हैं, तो आप bladdercancer में इसका इस्तेमाल करते हो, तो ये भी आपको याद रखना है। ठीक, उसके बाद अगर हम बात करें एमसीक्यूज की, तो जितने भी अंडरलाइन पार्ट हमारे मिलेंगे नोट्स और स्लाइड्स में, वो सभी अलग-अलग पीजी एंट्रेंस एग्जाम में पूछे गए एमसीक्यूज हैं। तो एक एमसीक्यू हमको ये मिला था कि भैया कौन-कौन से ऑर्गन्स को इफेक्ट करता है, तो लंग, ब्लैडर, लिवर इनको तो करता है, एक एमसीक्यू हमको ये मिला था। उसके बाद हमको एमसीक्यू skincancer में मिला था कि भैया सबसे पहली बार किस में मिला था, तो चिमनी स्वीपर्स में मिला था और कैंसर स्क्रोटम मिला था। उसके अलावा हमको एमसीक्यू ये भी मिल चुका है कि मोस्ट कॉमन occupationalcancers कौन सा होता है, तो skincancer. उसमें भी एक एमसीक्यू ये आ सकता है कि skincancer में भी मोस्ट प्रोडोमिनेंट कौन सा होता है, तो squamous cell carcinoma. Bladdercancer में हमको उसके उस पे मिला था कि भाई किनसे होता है bladdercancer, इस पे हमको एमसीक्यू मिला था, तो बीटा नेप्थैलामीन भी आ चुका है, औरामीन भी आ चुका है और साइक्लोफॉस्फामाइड भी आ चुका है। तो ए बी सी हमने ऐसे ही याद किया था, औरामीन, बीटा नेप्थैलामीन्स और साइक्लोफॉस्फामाइड। उसके अलावा मैजेंटा भी याद रखना। मैजेंटा तो यार मैजेंटा क्या है, कलर है, तो कलर से तो आपको पता ही है ना भाई साहब, ये डाइंग इंडस्ट्री में जो काम कर रहे हैं तो मैजेंटा तो हो गई होगा, तो मैजेंटा आप डाइंग इंडस्ट्री से भी याद कर सकते हो। उसके अलावा ना ये बीसीजी पे भी एमसीक्यू आपको आ सकता है और ट्रांजिशनल सेल कार्सिनोमा में भी एमसीक्यू आपको आ सकता है, तो इसको भी याद रखना। ल्यूकीमिया में एक एमसीक्यू मेरे को मिला था कि भाई ल्यूकीमिया या बेंजोल जो होता है वो क्या कराएगा occupationalcancers में, तो वो ल्यूकीमिया कराएगा। उसके अलावा ये सारी जो टेबल है इसमें से आ सकते हैं, ये बेंजीन और bladdercancer वाला तो आया हुआ है और विनाइल क्लोराइड वाला आया है, तो एल एल वाला आप लिवर कैंसर, तो ये एक एमसीक्यू आपको आया है, तो ये भी आपको याद रखना है। तो इतनी चीज़ें हैं जो आपको occupationalcancers में पता ही होनी चाहिए। Thank you.